अगर आप मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल को knowledge 4 indian. तो आज के इस विडियो में हम बात करेंगे Parodontax Daily Fluoride Toothpaste के बारे में। अब इस टूथपेस्ट के फ़ायदे के बारे में बात करेंगे, कैसे यूज़ करना है, क्या प्राइस है, क्या साइड इफ़ेक्ट है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज के इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए इधर जो है अगर हम प्राइस से शुरुआत करें तो एक सौ पंद्रह रुपये में ये आपको पचहत्तर ग्राम मिलता है। तो प्राइस देखिए समय के अनुसार बढ़ती रहती है, तो जो आज की प्राइस है वो इधर मैंने आपको बताया है। और ये जो है जी एस के कंपनी का है, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी है, ग्लैक्सो स्मिथ क्लाइन। अब इसको ख़रीदना कहाँ से है, तो देखिए इसको आप कोई भी जो आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर है वहाँ से ट्राई कर सकते हो, या फिर जो है आप इसको ऑनलाइन ख़रीद सकते हो। तो ऑनलाइन ख़रीदोगे तो आपको अच्छा खासा डिस्काउंट भी मिल सकता है। तो देखिए ऑनलाइन ख़रीदना है तो मैं नीचे लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से क्लिक करके आप इसको घर बैठे-बैठे मंगा सकते हो। अब देखिए बात करते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में, इसमें क्या-क्या है। तो देखिए इसमें बहुत सारे जो है इंग्रेडिएंट है, आप खुद भी स्क्रीन पर देख सकते हैं, जैसे कि सोडियम फ्लोराइड हो गया, सोडियम बाइकार्बोनेट हो गया, इस प्रकार से इसके कंपोजिशन है। अब चलिए इसके फ़ायदे के बारे में बात करें, इस Parodontax Daily Fluoride Toothpaste के क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो देखिए ये जो टूथपेस्ट है ना, ये आपके जो दांत है ना उसको सड़ने से बचाता है, आपके दांतों को मजबूत करता है। इसके अलावा जो मसूड़े होते हैं ना उनको सड़ने से बचाएगा, दांतों को सड़ने से बचाएगा, मसूड़ों को सड़ने से बचाएगा, और जो पीलापन, थोड़ा बहुत पीलापन आ जाता है ना उसको भी हटाने में काफ़ी ये टूथपेस्ट मदद करता है। इसके अलावा देखिए आपको जैसे कि मसूड़ों में दर्द होता है, आपने देखा होगा मसूड़ों में बहुत दर्द होता है, उसमें फ़ायदा करेगा। और अगर आपके दांतों में दर्द है तो उसमें भी फ़ायदा करेगा। इसके अलावा देखिए मसूड़ों में सूजन आ गई है तो उसमें भी ये फ़ायदा करता है। इसके अलावा देखिए कई बार क्या होता है कि अगर आपके जो मसूड़े हैं उनमें प्रॉब्लम हो जाए तो आपने देखा होगा उनमें से खून आने लगता है, ब्लीडिंग होने लगती है, तो उसमें आप इसको यूज़ कर सकते हो, आपके मसूड़ों को हेल्दी रखता है। इसके अलावा बैड ब्रीथ, मतलब कई बार आपने देखा होगा मुंह से बदबू वगैरह आती है, तो उसमें भी ये फ़ायदा करता है ये टूथपेस्ट। इसके अलावा देखिए मसूड़ों में जैसे कि सूजन हो गई, मसूड़ों में दर्द हो गया, दांतों में दर्द हो गया, इन सभी में बहुत अच्छी तरीके से काम करता है। तो ये इसके फ़ायदे थे। और दांतों को देखिए सड़ने से बचाना है तो बिल्कुल आप इस टूथपेस्ट को यूज़ करिए, और थोड़ा बहुत जो पीलापन है वो भी हटाता है ये दांतों का। अब बात करते हैं इसको यूज़ कैसे करना है। तो देखिए जैसे कि नॉर्मल टूथपेस्ट हम यूज़ करते हैं वैसे ही यूज़ करना है। थोड़ा सा पी साइज़ जो है इसको लेना है और एक दिन में दो बार तक यूज़ करना होता है इसको, एक सुबह और एक रात में सोने से पहले या रात के खाने के बाद। और सॉफ्ट जो है टूथब्रश से यूज़ करना है, जो सॉफ्ट टूथब्रश होती है ना वो यूज़ करना है। अब इधर आपको एक बात ध्यान में रखना है, जो टूथ ब्रश जो होती है आपकी वो तीन महीने से ज़्यादा पुरानी नहीं होना चाहिए। तीन महीने अगर पुरानी हो गई है तो उसको चेंज कर देना चाहिए, भले ही वो ख़राब हो या ना हो। तीन महीने से ज़्यादा जो है टूथब्रश को यूज़ नहीं करना चाहिए, ये आपके दांतों के लिए अच्छा होता है। अब इसको मेल फीमेल कोई भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बच्चों के लिए नहीं है, बड़े बच्चे कर सकते हैं डॉक्टर की सलाह से। अब इधर देखिए इसको कब तक यूज़ करना है, तो देखिए इसको आप डेली यूज़ कर सकते हो, इधर कोई भी दिक्कत नहीं है। फिर भी अगर आपको इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगता है, थोड़ा सा इसमें टेस्ट जो है इसका आपको ऐसा लगेगा कि नमक है, तो देखिए सोडियम है तो थोड़ा सा आपको ऐसा लगेगा, लेकिन ये करता क्या है कि इसका मेन काम है ये दांतों की अच्छी तरीके से सफाई करता है, तो थोड़ा सा आपको नमक टाइप लग, नमक टाइप का लगेगा। तो इसको आप चाहें लंबे समय तक यूज़ ना करना चाहें तो कम से कम एक से तीन महीना तो ज़रूर यूज़ करिए, नहीं तो आपको भाई वो फ़ायदा जो रिजल्ट होता है ना वो देखने को नहीं मिलेगा। ऐसा नहीं कि दो दिन किया और आपको दो दिन में ही फ़ायदा देखने को मिल जाएगा। अब इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें तो देखिए इसका कुछ भी ऐसा साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बिल्कुल आप इसको यूज़ कर सकते हो। अब इधर कोई दूसरा टूथपेस्ट यूज़ करना चाहते हो इसके साथ तो कर सकते हो या नहीं, तो देखिए ऐसा कर सकते हो कि मान लीजिए कि सुबह आपने इसको यूज़ किया तो रात में से सोने, रात में सोने से पहले कोई दूसरा टूथपेस्ट यूज़ कर सकते हैं, इस प्रकार से कर सकते हैं आप। अब इधर देखिए रिज़ल्ट कब तक मिलेगा, कब तक फ़ायदा देखने को मिलेगा, तो इधर देखिए कम से कम आप इसको एक महीना यूज़ करिए। अब जैसे कि मैंने बताया कि ऐसा नहीं कि आप एक से दो दिन यूज़ करोगे और आपको जो है बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिल जाएगा, तो एक महीना लगातार यूज़ करिए तो आप देखिएगा कि आपके दांतों की परेशानी है या मसूड़ों की परेशानी है या कोई दांतों में या मसूड़ों में कोई बीमारी है तो उसमें बहुत अच्छा आपको एक फ़ायदा देखने को मिल सकता है। लेकिन ये डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन, हर किसी पर रिजल्ट अलग अलग आता है और आपकी बीमारी और प्रॉब्लम के अनुसार जो है फ़ायदा मिलता है। अब इधर देखिए मैं कुछ एडवाइस दूंगा अगर आप ये टूथपेस्ट यूज़ करते हो तो, जैसे कि alcohol, smoking, junk food, fast food, मीठा, ऑयली, बाहर का खाना पीना, बहुत ज़्यादा चाय, कॉफ़ी, कोल्ड ड्रिंक, ये सब बंद कर दें। ये सब आपके दांतों के लिए, हेल्थ के लिए, मसूड़ों के लिए सभी बेकार होता है। आप देखिए पानी आपको ज़्यादा पीना है और इधर दो बार ब्रश करना कंपलसरी होता है। कई लोग देखिए सुबह तो करते हैं लेकिन रात में नहीं करते हैं सोने से पहले, इसलिए ज़्यादातर देखिए दांतों में प्रॉब्लम होती है। तो रात में सोने से पहले या रात में, रात का जो खाना होता है उसके बाद ज़रूर करें और हमेशा तीन महीने में ब्रश बदलते रहें और हमेशा टूथ ब्रश जो है सॉफ्ट वाली यूज़ करें। इसके अलावा आपको कोई भी प्रॉब्लम है दांतों की तो उसके लिए जो है आप डॉक्टर से, जो डेंटिस्ट होते हैं उनसे आप संपर्क कर सकते हैं। तो इधर मेरा वीडियो खत्म होता है और इस टाइप से अगर आपको और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए, देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 indian.